अस्सलाम वालेकुम welcome back to our channel. So audience हम लोगों ने नाइन्थ क्लास का चैप्टर नंबर थ्री स्टार्ट किया है बायोडाइवर्सिटी। लास्ट लेक्चर में हमने देखा था deforestation and effect of deforestation. Next हमारा टॉपिक है इम्पोर्टेंस ऑफ फॉरेस्ट की इम्पोर्टेंस ऑफ फॉरेस्ट क्या, इसकी क्या अहमियत है फॉरेस्ट की। Forest support considerable biodiversity. Forest जो है बायोडाइवर्सिटी को सपोर्ट करता है, वैरायटी ऑफ स्पीशीज को, उसमें मतलब कि बहुत ज़्यादा स्पीशीज़ जो ऐसी है जो फॉरेस्ट पे एग्जिस्ट करती है, वहाँ पे रहती है, वहाँ से उसका अपना खाना पीना है, मतलब बहुत ज़्यादा चीज़ें उस पर डिपेंड करती हैं। इसका डेफिनेटली इसका मतलब यह है कि फॉरेस्ट सपोर्ट करती है बायोडाइवर्सिटी को। यूटिलाइजेशन ऑफ फॉरेस्ट प्रोडक्ट, अब हम इसका इस्तेमाल भी करते हैं डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेस में, इंक्लूडिंग टिम्बर, अब लकड़ी को, and fuel wood play a key role in human society. ये वो चीज़ें हैं जो ह्यूमन की सोसाइटी में प्ले करती, रोल अपना प्ले करती हैं। अब टू डे डेवलप्ड कंट्री, अब जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं वो कंटिन्यू टू यूटिलाइज टिम्बर, वो कंटिन्यूसली टिम्बर को इस्तेमाल कर रहे हैं। किसके लिए? चीज़ें बनाने के लिए, लकड़ी के लिए, फॉर बिल्डिंग हाउसेज, अपने घरों को बनाने के लिए, लकड़ी की चीज़ें, डिफरेंट डिफरेंट लकड़ी की चीज़ें बनाने के लिए, and wood for making paper, और पेपर बनाने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। अब इसका इस्तेमाल कि ये फॉरेस्ट जो डिफरेंट वैरायटी में डिफरेंट स्पीशीज़ को सपोर्ट करता है, इसकी जो डिफरेंट प्रोडक्ट्स हैं वो हम लोग डिफरेंट प्रोसेस के पर्पज़ के लिए इस्तेमाल करते हैं, डिफरेंट प्रोसेस से उनको गुजार के उसको डिफरेंट पर्पज़ के लिए इस्तेमाल करते हैं। और ये किस में है? ह्यूमन सोसाइटी में है, मतलब हम लोगों के इस्तेमाल में है। और नेक्स्ट इसको जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं वो अपने घर बनाने के लिए, इससे डिफरेंट चीज़ें बनाने के लिए इस्तेमाल करते हैं। और मैं मोस्टली हम लोग इसको पेपर बनाने के लिए, जो हमारे रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा अहम किरदार अदा करते हैं, उनके लिए हम इस्तेमाल करते हैं। इसका मतलब है इंपॉर्टेंस ऑफ फॉरेस्ट, इनके फॉरेस्ट की जो है हमारी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा अहमियत है। नेक्स्ट है ओवर हंटिंग। अब ओवर हंटिंग क्या है? Over hunting has been a significant cause of cause of the extinction of hundred of species, the endangerment of many more such as whales, ibex, markhor. Markhor क्या है? National animal of Pakistan. Over hunting का मतलब क्या है कि वो स्पीशीज़ जो आगे ही कम पाई जा रही हैं, जो आगे ही खतरे में है कि नेक्स्ट आने वाले फ्यूचर में वो क्या हो जाएंगी, ख़त्म हो जाएंगी, उनका शिकार ज़्यादा से ज़्यादा किया जा रहा है और उनका शिकार करके उनको मज़ीद इंडेंजर फॉर्म में लेके आया जा रहा है, इसको हम बोलते हैं ओवर हंटिंग। ठीक है। सो ऑडियंस, अगर आपको लेसन सो ऑडियंस लेक्चर ज़रूर सुनिएगा और जिसको पसंद है उसको लाइक करें। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।